मित्रों, ठेकेदारों का एक सबसे बड़ा रोग है या कमी है, वो क्या है? रात को बारह बजे तक जागते रहते हैं, एस्टीमेट निकालना है, ये करना है, वो करना है, साइट पे क्या करना है, साइट पे कितनी लेबर चाहिए, कितनी कंक्रीट चाहिए, कितनी सीमेंट चाहिए, वो निकालते रहते हैं और बारह बजे के बाद में सोते हैं। और सुबह कब उठते हैं? बोले ठेकेदार जी उठ गए क्या? लेबर पूछती रहती है, आते रहते हैं घर पे, कभी कोई मिलने वाला आता है वो पूछता है ठेकेदार जी उठ गए क्या? अभी उठे नहीं, सो रहे हैं। देखिए दोस्तों, thekedari business में आपको सुबह छः बजे उठना चाहिए और वैसे भी कोई भी बिजनेस आप करते हो उसमें आपको छः बजे उठना ज़रूरी हो जाता है। क्यों ज़रूरी हो जाता है? कि इस संसार में नींद और निंदा पर जिसने विजय पा ली है वो आगे बढ़ने से उसको कोई नहीं रोक सकता। नींद और निंदा, नींद यानी सोना लेट तक, आपको छः घंटे सोना चाहिए, ज़्यादा करो तो सात घंटे सो लो और मैक्सिमम कहीं थके हुए हो तो आप आठ घंटे रेस्ट कर सकते हो, मगर इससे ज़्यादा आप सोते हैं तो मैं कहूँगा गलत कर रहे हैं। हालांकि बुरा मत मानना आप, मुझे भी ज़्यादा सोने की आदत है, मगर मैं मेरी कोई गलत आदत को आपके ऊपर थोपना नहीं चाहता और उसको गलत ही मानता हूँ। नींद और निंदा, निंदा किस कहते हैं? बुराई। बुराई किसके करेंगे? ठेकेदार तीन जनों की बुराई करता है। पहला, ठेकेदार ठेकेदारों की बुराई करता है। दूसरा, अफसरों की, क्योंकि उनके साथ रहता है, अधिकारियों के साथ। और तीसरा, अपने कर्मचारी की। और ठेकेदार जी क्या हालचाल है? अरे भाई क्या बताएं, आज तो मिस्त्री है मर गया वो। अगले ने सोचा वास्तव में ही डेथ हो गई। क्या हुआ ठेकेदार जी, कैसे मर गया? अरे क्या मर गया यार, मैं कह रहा हूँ वो काम पे नहीं है आज। क्या हुआ? उसके घर से कोई फ़ोन आ गया, मेरा बच्चा बीमार है, मैं जा रहा हूँ। तो ठेकेदार जी बच्चा बीमार होगा जाएगा नहीं वो। ये इस तरह के शब्द मत बोलिए आप। मैंने देखा है कई बार लोग बाग बोल देते हैं ऐसा, ऐसे टोंट मत कसिए। और अपने यहाँ एक कहावत है कि 24 घंटे में आपकी कोई न कोई एक बात जरूर सच होती है। यदि कहीं ये गलत बात आपकी सच हो गई तो बताइए आप किसको मुंह दिखाएंगे? दूसरा ठेकेदार कह देगा कल ही ठेकेदार जी ऐसा करे थे और बच्चा तो बीमार है तभी तो मिस्त्री छुट्टी गया है, और कहीं कुछ ऐसा हो गया तो आपके लेने के देने पड़ जाएंगे। इसलिए किसी की निंदा मत कीजिए, आगे बढ़ने से आपको कोई नहीं रोक सकता।
यदि आप ये सब नहीं करते हैं, जो चीज़ आपको चैलेंज करती है वही चीज़ आपको चेंज भी कर सकती है। इसलिए मैं कहूँगा किसी की निंदा मत कीजिए और नींद कम लीजिए। एक सुखद जीवन जीने के लिए आपको अपने मस्तिष्क को, ब्रेन को सही रखना होता है। और ब्रेन सही कब रहता है? जब आपके हार्ट में सत्यता होगी, ट्रूथ, सच्चाई होगी, तभी आपका ब्रेन सही रहेगा। नहीं तो उस झूठ को सच साबित करने में वो ब्रेन आपका लगा रहेगा और आप दिन भर पजल रहेंगे। और दूसरी बात मैं कहूँगा, अपने होठों पर आप प्रसन्नता रखिए। जब आप होठों पर प्रसन्नता रखेंगे तो हृदय में आपके पवित्रता रहेगी। यदि इसके साथ आप कई अलग तरह के धंधे भी कर सकते हैं। thekedari business ऐसा है, यदि आपके हृदय में पवित्रता होगी, होठों पर प्रसन्नता होगी और मस्तिष्क आपका सही होगा, तो इसके साथ में ठेकेदारी में कुछ ऐसे धंधे भी हैं जो आप घर बैठे पैसा कमा सकते हैं। इस तरह के बिजनेस भी आप ठेकेदारी के साथ साथ कर सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं, इसके लिए मेरी channel SN Sharma motivational speaker YouTube पे जाइए, सर्च कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और बेल आइकॉन को दबा दीजिए। उसमें आपको जो वीडियो नोटिफिकेशन के द्वारा मिलेंगे उन वीडियोज़ को पढ़िए, सुनिए। उनमें मैंने कम से कम 400 वीडियोज़, एक्यूरेट तो मैं नहीं बता सकता, मगर पिछले 9-10 महीने में मैंने 400, 450, 425 वीडियो बना चुका हूँ। उन वीडियोज़ को देख करके, सुन करके आप आराम से अपने जीवन की दिशा और दशा चेंज कर सकते हैं। और नवयुवकों के लिए विशेष रूप से कहूँगा मैं, मेरे वीडियोज़ दिग्दर्शक हो सकते हैं।